नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सदन के बाहर सरकार के खिलाफ विपक्ष का जोरदार हंगामा। Bihar में अगले एक सप्ताह तक शिक्षा विभाग की सभी छुट्टियां स्थगित। Super 30 की कहानी पर अब बनेगी web series. Darbhanga Mumbai flight इतने दिनों तक हुई रद्द। टेस्ट के नंबर वन गेंदबाज बने इस एलिट क्लब का हिस्सा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सदन के बाहर सरकार के खिलाफ विपक्ष का जोरदार हंगामा। आज यानी कि 13 जुलाई को Bihar विधानसभा के मानसून सत्र का चौथा दिन है। ऐसे में आज की कार्यवाही शुरू होने से पहले ही बीजेपी विधायकों के द्वारा हाथों में पोस्टर लेकर सदन के बाहर मुख्य गेट पर खड़ा होकर अपनी मांगों को लेकर जोरदार हंगामा किया गया और साथ ही सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई। बता दें कि आज इस हंगामे के दौरान बीजेपी विधायकों के द्वारा Bihar सरकार से युवाओं को 10 लाख नौकरी देने के सरकार के वादे पर हिसाब मांगा गया। वहीं बीजेपी विधायकों के द्वारा Bihar शिक्षक नियुक्ति नियमावली को लेकर भी सरकार के खिलाफ जमकर विरोध किया गया और नियोजित शिक्षकों को बिना किसी परीक्षा के राज्यकर्मी का दर्जा दिए जाने की मांग की गई। वहीं दूसरी ओर बीजेपी के शक्ति प्रदर्शन में पुलिस के द्वारा बीजेपी नेताओं और कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया गया और साथ ही वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया गया ताकि भीड़ को तोड़ा जा सके। शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर आज होगी बैठक। Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर बड़े स्तर से तैयारी की जा रही है। वहीं आज इस परीक्षा के आयोजन को लेकर मुख्य सचिव के द्वारा आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें राज्य के सभी डीएम शामिल होंगे। बता दें कि इस बैठक में मुख्य सचिव के द्वारा यह निर्देश दिया जाएगा कि सभी जिलों का परीक्षा सेंटर परीक्षा सेंटर पर सुरक्षा के इंतजाम और नकल रोकने का पर्याप्त इंतजाम किया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब शिक्षक भर्ती नियुक्ति परीक्षा के लिए आवेदन की अंतिम तारीख पंद्रह जुलाई तक निर्धारित की गई है। ऐसे में बीते दिन शाम छह बजे तक कुल छह दशमलव पाँच पाँच लाख शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा रजिस्ट्रेशन किया जा चुका था। वहीं बताया जा रहा है कि अब तक कुल पच्चीस हजार नियोजित शिक्षकों के द्वारा फॉर्म भरा गया है। Bihar में अगले एक सप्ताह तक शिक्षा विभाग की सभी छुट्टियां स्थगित। Bihar के शिक्षा विभाग के द्वारा यह आदेश जारी कर निर्देश दिया गया है कि अगले एक सप्ताह तक सभी प्रकार के अवकाश स्थगित रहेंगे। ऐसे में अगर किसी आकस्मिक स्थिति में अवकाश लेने की जरूरत पड़ती है तो इसके लिए विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक से अनुमति लेनी होगी। बता दें कि इस आशय का पत्र सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी व कार्यक्रम पदाधिकारियों को विभाग के प्रशासन निदेशक सुबोध कुमार चौधरी के द्वारा जारी की गई है। इसके साथ ही के के पाठक की ओर से यह भी निर्देश दिया गया है कि विभाग के हर पदाधिकारी प्रत्येक सप्ताह में कम से कम दस दस कॉलेजों का निरीक्षण करने का काम करेंगे। ऐसे में वे शनिवार या अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी दिन निरीक्षण पूरा करके प्रतिवेदन प्रस्तुत करेंगे। इसके साथ विभाग की ओर से लिखे गए पत्र में यह कहा गया है कि अगर आज यानी कि तेरह जुलाई को शिक्षक विद्यालय में अनुपस्थित पाए जाते हैं तो उनके ऊपर कार्रवाई करते हुए उन्हें तत्काल निलंबित कर दिया जाएगा और साथ ही नियोजन इकाई को अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए लिखा गया।
Super 30 की कहानी पर अब बनेगी web series. Bihar के लाल आनंद कुमार एक भारतीय गणितज्ञ, शिक्षाविद तथा बहुत सी राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय गणित की पत्रिकाओं के स्तंभकार हैं। उन्हें प्रसिद्धि Super 30 कार्यक्रम के कारण मिली, जो कि उन्होंने Patna Bihar से 2002 में प्रारंभ किया था, जिसके अंतर्गत आर्थिक रूप से पिछड़े छात्रों को आईआईटी संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करवाई जाती है। लेकिन इन सबके बीच अब आपको बहुत जल्द ही Super 30 की कहानी पर web series भी देखने को मिलने वाली है। बता दें इस बात की जानकारी खुद आनंद कुमार के द्वारा अपने ऑफिशियल फेसबुक पर शेयर कर दी गई है। उन्होंने लिखा है कि Super 30 फिल्म सुपरहिट होने के बाद भी निर्देशक विकास बहल जी के मलाल था और वो मुझसे अक्सर कहा करते थे कि आपके जीवन और उसके संघर्ष को दो घंटे में मैं रूपहले पर्दे पर नहीं उतार सका और आज आखिरकार Super 30 फिल्म रिलीज के चार साल पूरे होने के बाद उनके गुजारिश पर मैंने उनको अपने जीवन पर एक web series भी बनाने के लिए हामी भर दी है। तो दोस्तों, आप Super 30 की कहानी को web series के रूप में ओटीटी प्लेटफॉर्म पर जल्द ही देख सकेंगे। Patna AIIMS में 578 पदों पर होगी बहाली। Patna AIIMS में मरीजों को और भी बेहतर और अच्छी मेडिकल सुविधा मिल सके, इसके लिए बहुत जल्द ही 578 पदों पर बहाली की जाने वाली है, जिनमें Deputy Medical Superintendent, Office Assistant, Chemist, Junior Engineer आदि पदों पर बहाली निकाली गई है। वहीं Physiotherapist, Lab Technician, Dental Technician, TB एवं चेस्ट विभाग के लिए Nursing Staff, Occupational Therapist, Radiographer, Librarian, Personal Assistant, Store Keeper, Psychiatrics Manager, Medico Social Service Manager, Assistant Engineer, Technical Officer, Assistant Administrative Officer आदि अलग अलग पदों पर अगले एक सप्ताह के अंदर ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। बता दें कि इस बारे में Patna AIIMS के निदेशक डॉक्टर जी के पॉल के द्वारा बताया गया कि अभ्यर्थी आवेदन करने के लिए AIIMS की website W W W dot AIIMS Patna dot E D U dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। धरना में शामिल होने वाले शिक्षकों पर होगी कार्रवाई। Bihar की राजधानी Patna में शिक्षा विभाग के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार 11 जुलाई को शिक्षक भर्ती नियमावली के खिलाफ किए गए धरना प्रदर्शन में शामिल शिक्षकों को निलंबित और उनके खिलाफ कार्रवाई करने की कवायद शुरू हो गई है। बता दें कि इसके लिए सीसीटीवी कैमरे की मदद से प्रदर्शन में शामिल होने वाले शिक्षकों को चिन्हित किया जा रहा और सूची तैयार की जा रही है। इसके साथ ही उन शिक्षकों पर भी प्राथमिकी दर्ज करवाई जाएगी जो दूसरे शिक्षकों को भड़काने का काम करते हैं। बता दें कि दिए गए निर्देश के तहत जिला शिक्षा पदाधिकारी Patna की ओर से प्रदर्शन में शामिल दो शिक्षकों पर कार्रवाई को लेकर पत्र भी जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि इन दो शिक्षकों में बीएन कॉलेजिएट स्कूल में कार्यरत नगर माध्यमिक शिक्षक राजेश कुमार और उत्क्रमित मध्य विद्यालय जमालपुर धनरुआ में कार्यरत प्रखंड शिक्षक मोहम्मद सनाउल्लाह के नाम शामिल हैं। कल से Bihar की राजधानी में मिलेंगे सस्ता टमाटर। टमाटर के आसमान छूती कीमतों से लोगों के किचन का बजट खराब हो गया है, लेकिन अब उन्हें इन कीमतों से छुटकारा मिलने वाला है। दरअसल कल यानी कि शुक्रवार से Bihar की राजधानी Patna सहित देश के कई शहरों में रियायती दरों पर टमाटर की बिक्री की जाएगी, जो कि बाजार की कीमत से कम से कम तीस फीसदी कम होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश के कई शहरों में टमाटर की कीमत दो सौ तक पहुंच चुकी है। ऐसे में केंद्र सरकार के द्वारा उठाए गए इस कदम से लोगों को काफी राहत मिल सकती है। बता दें कि देश के जिन स्थानों में टमाटर रियायती दरों में मिलने वाली है, उनमें दिल्ली एवं एनसीआर, उत्तर प्रदेश, Bihar और पश्चिम बंगाल शामिल है। वहीं जिन स्थानों से यह टमाटर खरीदे जाएंगे उनमें नेफेड, और एनसीसीएफ कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र प्रमुख रूप से शामिल है। दीघा गोलंबर से गंगा चैनल ब्रिज तक बनेगा vending zone. Patna smart city द्वारा कुल 30 करोड़ रुपए की लागत से विकसित किए जा रहे गंगा पथ का सौंदर्यीकरण और पब्लिक यूटिलिटी के हिसाब से डेवलप करने के लिए सबसे पहले दीघा गोलंबर से गंगा चैनल ब्रिज तक वेंडिंग जोन का निर्माण किया जाएगा, जिसके तहत दो किलोमीटर हिस्से को खूबसूरत बनाया जाएगा और साथ ही कई सुविधाएं भी लोगों के लिए विकसित की जाएंगी। बता दें कि वर्तमान में गंगा पथ पर जो पेवर ब्लॉक है और जहां दुकानें लगाई जाती है वहां वेंडिंग जोन बनाया जाएगा और साथ ही खूबसूरत दृश्य के लिए लैंडस्केपिंग भी होगी। लोगों को बैठने के लिए बेंच मिलेंगे। इसके अलावा हर 500 मीटर पर शौचालय, पीने के पानी की व्यवस्था, बैठने की व्यवस्था के साथ साथ दुकान लगाने वालों के लिए बर्तन धोने की जगह, साफ सफाई बनाए रखने के लिए हर 50 मीटर पर एक डस्टबिन भी रखे जाएंगे। वहीं वेंडिंग जोन के बाद नीचे की तरफ दो मीटर चौड़ा वॉकवे भी बनाया जाएगा। Bihar के ये जिले बनेंगे सौ फीसदी डिजिटल ट्रांजैक्शन वाले जिले। देश में डिजिटल लेन देन का क्रेज अब काफी बढ़ रहा है। बता दें कि Bihar का जहानाबाद ऐसा जिला बन गया है जो सौ फीसदी डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है। वहीं अब Bihar के दूसरे जिले की बारी है जो अरवल और शेखपुरा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक अरवल में बचत खाताओं का लगभग अट्ठासी दशमलव तीन एक फीसदी और शेखपुरा में बिरानवे दशमलव आठ चार फीसदी ग्राहकों को लेन देन के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया गया है और वे उसका उपयोग कर रहे हैं। बता दें कि अरवल जिले में कुल छह दशमलव सात आठ लाख सक्रिय सेविंग खाता धारक में से पाँच दशमलव नौ नौ लाख खाता धारक कम से कम एक डिजिटल टूल का उपयोग कर रहे हैं। वहीं छह हजार नौ सौ अस्सी चालू खाता धारक में चार हजार तीन सौ संतानवे खाता धारक यानी बासठ दशमलव नौ नौ फीसदी ही डिजिटल लेन देन कर रहे हैं, जबकि शेखपुरा में पाँच दशमलव तीन दो लाख सेविंग खाता धारक में से चार दशमलव नौ चार लाख यानी बिरानवे दशमलव आठ चार फीसदी ग्राहक के पास कम से कम एक डिजिटल बैंकिंग की सुविधा है। दरभंगा मुंबई फ्लाइट इतने दिनों तक हुई रद्द। दरभंगा से मुंबई की उड़ान भरने वाली फ्लाइट को 16 जुलाई से लेकर 2 अगस्त तक रद्द कर दिया गया है, जिससे कि उन यात्रियों की मुश्किलें बढ़ गई हैं जो पूर्व में ही बुकिंग कर चुके थे। मालूम हो कि कई यात्रियों ने 16 जुलाई का टिकट लिया था, लेकिन अब फ्लाइट रद्द होने के कारण यात्रियों को वैकल्पिक व्यवस्था ढूंढने के लिए विभिन्न ट्रैवल एजेंसियों से संपर्क साधने पड़ रहे हैं। बता दें कि कई यात्री ऐसे भी हैं जो मुंबई के लिए पटना एयरपोर्ट से टिकट बुक करने की गुहार लगा रहे हैं। बता दें कि फ्लाइट रद्द होने के बाद यात्रियों के द्वारा कहा जा रहा कि इस रूट पर एक ही फ्लाइट के रोज जाने से और उसे भी रद्द कर दिए जाने से वे ठगा महसूस कर रहे हैं। मालूम हो कि दरभंगा एयरपोर्ट उत्तर Bihar का एक प्रमुख एयरपोर्ट है। ऐसे में इस एयरपोर्ट से विभिन्न जिलों के यात्री देश के दूसरे शहरों में जाते हैं। आईएएस पदाधिकारी रविंद्र कुमार आए राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में। Bihar के बेगूसराय निवासी और उत्तर प्रदेश के झांसी के जिलाधिकारी रविंद्र कुमार एक बार फिर से राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में आ गए हैं। दरअसल नई दिल्ली के श्यामा प्रसाद मुखर्जी सिविक सेंटर में संकल्प द्वारा आयोजित किए गए गुरु सम्मान एवं सिविल सेवा परीक्षा 2022 में रविंद्र कुमार की एवरेस्ट यात्रा पर बनाई गई कॉफी टेबल बुक का विमोचन किया गया। यही वजह है कि वह एक बार फिर से राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में आ गए हैं। बता दें कि रविंद्र कुमार उन चंद भारतीयों में से हैं और देश के एकमात्र आईएएस अधिकारी हैं जिन्होंने नेपाल और तिब्बत दो अलग अलग मार्गों से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है, जिसके तहत उन्होंने अपनी पहली चढ़ाई सिक्किम में पदस्थापन के दौरान वर्ष दो हज़ार तेरह में उन्नीस मई को की थी, तो वहीं दूसरी चढ़ाई वर्ष दो हज़ार पंद्रह में स्वच्छ भारत अभियान को लेकर जागरूकता फैलाने को लेकर की थी। रविंद्र कुमार मर्चेंट नेवी ऑफिसर भी रह चुके हैं। विधानसभा से भाजपा विधायकों को मार्शलों ने टांग कर किया बाहर। आज Bihar विधानसभा के मानसून सत्र के चौथे दिन सदन में हंगामा कर रहे बीजेपी विधायक जीवेश मिश्रा को विधानसभा स्पीकर के आदेश पर मार्शलों के द्वारा जबरन सदन से बाहर कर दिया गया। दरअसल जीवेश मिश्रा और उनके साथ अन्य बीजेपी विधायकों के द्वारा सदन की कार्यवाही शुरू होते ही वेल में पहुंचकर हंगामा किया जाने लगा, जिसके बाद स्पीकर की ओर से बीजेपी विधायकों को अपने अपने आसन की ओर जाने को कहा गया। लेकिन जब स्पीकर की बात बीजेपी विधायकों के द्वारा नहीं मानी गई और हंगामा जारी रहा तो मार्शलों के द्वारा विधानसभा स्पीकर के आदेश पर सदन से बाहर कर दिया गया। वहीं इसके बाद भी बीजेपी विधायकों का हंगामा जारी रहा और इसी बीच बीजेपी विधायक कुमार शैलेंद्र को भी हंगामा करने को लेकर बाहर कर दिया गया। बता दें कि स्पीकर के द्वारा बीजेपी विधायकों के हाथों में कुर्सी लेकर प्रदर्शन करने पर गहरी आपत्ति भी जताई गई। आज होगी कैबिनेट की बैठक, कई एजेंडों पर लगेगी मुहर। आज Bihar विधानसभा के मानसून सत्र के खत्म होने के बाद शाम साढ़े पाँच बजे से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें कई एजेंडों पर मुहर लगाए जाएंगे। बता दें कि यह बैठक मुख्य सचिवालय के कैबिनेट हॉल में होने वाली है। बता दें कि आम तौर पर बैठक मंगलवार को बुलाई जाती है, लेकिन इस बार आज यह बैठक गुरुवार को ही बुलाई गई है। मालूम हो कि पिछली बार चार जुलाई को हुई कैबिनेट की बैठक में कई एजेंडों पर मुहर लगाई गई थी। वहीं ऐसी उम्मीद की जा रही है कि आज होने वाले इस बैठक में भी कई एजेंडों पर मुहर लगाई जा सकती है, जो Bihar वासियों के लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। मुख्यमंत्री के खिलाफ मांझी की पार्टी इस दिन करेगी आंदोलन। Bihar के नवादा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ किए जाने वाले आंदोलन को लेकर आयोजित की गई बैठक से यह बात निकलकर सामने आई है कि Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के द्वारा 17 जुलाई को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ आंदोलन निकाले जाएंगे। बता दें कि इस बात की जानकारी जिला अध्यक्ष अशोक मांझी के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि धरना का कार्यक्रम सत्रह जुलाई को Bihar सरकार के खिलाफ समाहरणालय पर आयोजित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गरीबों के साथ जो अन्याय कर रहे हैं उसके खिलाफ हम धरना करेंगे। शराबबंदी करके गरीबों की रोजी रोटी पर भी आफत ला दी गई है। ताड़ी बेचकर पासी समाज के लोग अपना जीवन पालन करते थे, आज उन लोगों की मौत हो रही है। इसके जिम्मेदार भी Bihar के सीएम हैं। टेस्ट के नंबर वन गेंदबाज बने इस एलिट क्लब का हिस्सा। भारत और वेस्टइंडीज के बीच वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023-25 की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में दोनों के बीच डोमिनिका के विंडसर पार्क में सीरीज का पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है। वेस्टइंडीज ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। वहीं इस टेस्ट मैच में टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन गेंदबाज आर अश्विन के द्वारा एक बार फिर से अपने नाम एक अनोखा रिकॉर्ड कर लिया गया है। दरअसल अश्विन ने टेस्ट मैच में तैंतीसवीं बार एक मैच में पांच विकेट लिए हैं और एक नया रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। अश्विन ने इंग्लैंड के स्पिनर जेम्स एंडरसन का रिकॉर्ड तोड़ दिया है और खुद पांच विकेट हॉल में एक नंबर ऊपर आ गए हैं। एंडरसन ने टेस्ट में बत्तीस बार पांच विकेट हॉल किए हैं और अब अश्विन तैंतीस बार यह कारनामा करने वाले स्पिनर बन गए हैं। अगर अंतर्राष्ट्रीय स्पिनर्स की बात करें तो अश्विन अब इस लिस्ट में छठे नंबर पर आ गए हैं। अगर वे दो बार और ये कारनामा कर लेते हैं तो वह महान भारतीय गेंदबाज कांबले की बराबरी कर लेंगे, जो 35 बार पांच विकेट हॉल के साथ चौथे नंबर पर है। इस लिस्ट में पहले नंबर श्रीलंका के दिग्गज गेंदबाज मुथैया मुरलीधरन हैं। बीते दिन हमारे पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, उमेश ऋषिदेव, अरुण प्रभाकर, लक्ष्मी मेहता, संदीप यादव, मोहम्मद अरमान, संजीत कुमार सुमन, राजकिशोर, नौशद अंसारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, नीरव प्रसाद सिंह, मुटु रंगीला, कन्हैया कुमार, बाबूलाल मरांडी, कुश कुमार यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, पहले टेस्ट मैच की मौजूदा स्थिति को देखते हुए आपके अनुसार भारत और वेस्टइंडीज में किसका पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।